तो भाई सिरान का मर्केट आप पहले जैसा नहीं रहा फिर भी कुछ ऐसी सिदान से जो जुलाई की महिने में टॉप टेन बेस्ट सेलिंग सिदान की लिस्ट में अपनी जागा बना पाईए तो शुरू करते हैं टेन्थ पोजिशन से जिसमें है टॉयोटा कैमरी हाइब्रिड जिसके जुलाई की महिने में 190 एक्सो नबब यूनिट्स भी की है पूरे देश में बात करें प्राइजिंग की तो कैमरी की प्राइस टार होता है 46,17,000 रुपे में उसके बाद नाइन्थ पोजिशन पर है मरति सुजु की सियाज जिसके जुलाई की महिने में 1348 एक हजार 348 उनिट्स भी की है पूरे देश में बात करें प्राइजिंग की तो सियाज का एक शोरूम प्राइस टार होता है 9,30,000 रुपे से उसके बाद एट्थ पोजिशन पर है होंडा सीटी जिसके जुलाई की महिने में 1478 एक हजार 488 उनिट्स भी की है पूरे भारत के अंदर बात करें प्राइजिंग की तो सिटी का एक शोरूम प्राइस टार होता है 11,60,000 रुपे से उसके एक शोरूम प्राइस उसके बाद फिफ्थ पोजिशन पर है फोक्सवागन फार्टिस जिसकी जुलाई की महीने में 1737, 1737 युनिट्स भी की है पूरे देश में लगबग 11,48,000 रुपे से शुरू होता है इसका एक शुरूम प्राइस उसके बाद फिफ्थ पोजिशन पर है होंडाई वारना जिसकी जुलाई की महीने में 2858, 2858 युनिट्स भी की है पूरे भारत के अंदर फ्राइजिंग की बात करें तो 10,90,000 रुपे से शुरू होता है इसका एक शुरूम प्राइस उसके बाद फूर्थ पोजिशन पर है टाटर की गौर जिसकी 2864, 2864 युनिट्स भी की है पूरे देश में जुलाई की महीने में फ्राइजिंग की बात करें तो लगबग 6,30,000 रुपे से शुरू होता है इसका एक शुरूम प्राइस फ्राइजिंग की बात करें तो लगबग 6,32,000 रुपे से शुरू होता है औरा का एक शुरूम प्राइस और अभी बात करें सबसे ज़्यादा बिकने वाली सिदन की तो वो आप सबी को पता है वो है मारति स्ट्यू की डिजायर जिसकी जुलाई की मेने में 13,395,1395 वी उनिट्स भी की है पूरे भारत के अंदर बात करें प्राइसिंग की तो लगबग 6,51,000 रुपे से शुरू होता है डिजायर का एक शुरूम प्राइस तो वाई ये है वो दस सिदन्स जो इस लिस्ट में अपनी जागा बाना पाई है तो आज की इस वीडियो में इतना ही बाकी वीडियो पसंद आया तो लाइक कर सकते है और चैनल को सब्सक्राइब मिलते अगले वीडियो में